आप देख रहे हैं आपका बाज़ार विवेक गुपता और गौरांग हमार साथ मौजूद हैं लेकिन अभी ब्रिक में जाते हुए नंबर्स आए एसकॉर्ट्स के वो देख लेते हैं एसकॉर्ट्स की जो बिक्री है वो करीब 29% बड़ी है जो ले आई है स्टॉक को अब 700 के उपर अरड़ी ए लाइफटाइम हाइस पर ट्रेड कर रहा है लेकिन अब 700 के ऊपर ही आ चुका है ये फिगर आई है इस बार की लेकिन स्टॉक एका एक एक नंबर्स आने के बाद ड्रॉप हुआ है और अभी आदा परसेंट नीचे एट रेट कर रहा है जो टूटल सेल्स है मारुती की 1.37 लाक यूनिट रही है में मन्त के दौरान एक्सपेक्टेशन थी की जो इस मंत के सेल्स हैं वो 19% ग्रो हो सकती है तो अगर हम एक कंपैरिटिफ फीगर देखे तो सिर्फ 11% की नीचे रही है यह जो प्रोजेक्शन से उसे Stew की almost half यह नंबर आता हुआ दिखा है मारूती सुजुकी का एक्सपर्ट कॉमेंट भी ले लेते हैं अश्विन पार्टन हमारे साथ है उनसे बाचीत करते हैं अश्विन गुड मॉर्निंग अभी मारूती का जो सेल्स नंबर आया है ये टोटल सेल्स इनकी करीब एक लाग सेतिस अजार यूनिट रही है यानि जो परसंटेज टम्स में देखे तो सिर्फ ग्यारा परसंट का उचाले एक्सपेक्टेशन उननीस बीस परसंट की थी आपकी एक्सपेक्टेशन क्या थी और जो फिगर्स आई है कैसी लग रही है मुझे भी लग रहा है था कि तक्वीबन 1.45 लाट का आज पास आजाएगा नमबर लेकिन 1.37 लाट थोड़ा सा डिस अपास है देखना होगा कि एक्जाक्ली क्या हुआ है तो मेरे काल से भी थोड़ा ब्रेक अप आप अपर बताएंगे तो मिस्टर पारटिल आफ सा आप जो डूमेस्टिक सेल्स आहँ पनेस्टाट तक के आसपास का एजाफा हुआ है लेकिन ब्स टेकने कुमिला है एक्सपॉर्ट सधार में धुक्ांने को मिले है तो तो उसलिहां से आभी आप क्या कहेंगे मुझे वही लग रहा था कि डोमेस्टिक में तो बड़िया नंबर हैंगे क्योंकि में में तो मारे सीजन के चलते हुए मुझे लग रहा है कि मेरे एक्पेक्टेशन से 12-15 टका ग्रोथ डोमेस्टिक में और अबाउट 56 परसेंट ग्रोथ मुझे एक्सपोर्स में लग रहे थ मेरे खाल से कुछ शिप्मेंट जो एक्सपोर्स के लिए जाते हैं जो समुंदर के रस्ते से जाते हैं वो उसमें कभी-कभी डिले हो जाते हैं शिप्मेंट एट ट्रांसफर्ड गेट पुष्टू नेक्समें तो अभी जून में शायद एक्सपोर्स अच्छ दिखेंगे मेरे कार चेज़ बी एक्सपोर्ट मारकेट बत लिए प्रेश दिख सकते हैं बड़कायथ्ट कैसा है कि मारुदी कि ड्रेंड रहा है इख महिने में बहुत जाधा कट लिए थीर फांसफरे महिने में अस्ता इंप्रूमें डिख जाता है ठीक है, पैसेंजर वेहिकल सेल्स जो है वो 8% पर आई है, क्या ये ओन एक्सपेक्टेड लैंस रही है, डॉमेस्टिक सेल्स आपने बता है कि जो आकड़ा आया है वो आपकी एक्सपेक्टेशन के आसपास ही आया है, लेकिन अगर प्रसाइसली ब्रेक अप देखें तो पैसे हैंजर वेहिकल नमबज के आगर मैं कहूंगा तो फूफाफ्टेट काशा था आट-D falsch था जुट अगा इन बड़ाऊनट फोग्जच जो भी प्रफॉम कर रहा है वो कि अभी अगर आप स्कृत कर रहा है अभी अगर प्राइस से 7200 घ्त पर है अगा प्राइसली लग रहा ह जो मुझे काफी महेंगा लग रहा है तो थोड़ा सा उसमें अभी करेक्शन आना जायज है काफी Mr. Partil, एक महिना दूर है अब हम जो सरकार ने डिसाइड किया है GST की रोल आउट डेट क्या आपको लगता है अभी ऑटो जो कंपनीज हैं उनको GST के रेट लागू होने से किस तरीके का रुझान देखने को यहाँ पर मिल सकता है अब इस पर थोड़ा एलाबरेट करेंगे जो एक्साइड रेट और जो सब कॉम्बिनेशन था रेट का पहले उसी के आज़ पर की स्ट के रेट आए है तो मुझे मेरे कायल से कुछ जादा फरक में पड़ेगा ठीक है शुक्रिया अश्विन आपका बाचीत करने के लिए जी बिजनिस से अब इंटर डे लोस पर मारूति सुजू किया चुका है एक परसन का ड्रॉप स्टॉक में देखा जा रहा है चोटा कॉमेंट चाहिए गोरांग आपका मारूति पर भी जो नंबस के बाद एक पर पहले तो आपका जो निवेशल अंबियोगदी के नजरिये से उसको किसी तरह के परिवर्तन के लिए मजबूर आपको नहीं करना चाहिए पहली बाच यह नीजक रियाक्शन है हर एक महिने में अगर आप महिने दर महिने बिक्री के आंकडे देख करके रियाक करेंगे तो निवेश कभी भी सफलता पुर्वक साबित नहीं होगा तो यह चिंता आपको नहीं सता नीचिए जहां तक रहा भविशे का सवाल नए लॉंचिस को ले करके एक्सपोर्ट मार्केट को ले करके हम काफी सकारात्म के मारूति के उपर एसकोर्ट का सवाल है 360 के आसपास मुझे बहुत ही सपस्ट रूप से याद है कि आपी के चैनल पर मैंने एसकोर्ट में निवेश की सला दी थी लक्ष 585 का था 700 के उपर काम कर रहा है बहतरी नाकडे प्रेक्टर बिक्री को ले करके अच्छी बारिश को ले करके आने वाले तिमाई नतीजों में सकारत मुक सारूजान लंबी एवदी का नजरिया तो यहाँ पर भी बन रहे हैं